हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Hemant the ED Guru में। और आज हम टॉपिक लेके आए हैं butt joint, चाहे वो single rivet हो या single rivet में single cover plate हो या डबल कवर प्लेट हो, डबल रिवेटेड में भी single cover plate और डबल कवर प्लेट, ठीक है। तो ये सब टॉपिक हम वन बाय वन इस लेक्चर में पढ़ेंगे। तो पहले हम ये देखते हैं, और एक बात मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि इस चीज़ को समझने के लिए आप मेरा वीडियो शुरू से लेके अंत तक एकदम ध्यान से देखें, सुनें, क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है जो आपको ध्यान से समझने पर ही आप इसको आराम से बना सकते हैं, ठीक है। तो मेरे इस वीडियो को ज़रा ध्यान से देखिएगा, और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, और उसके बराबर में राइट हैंड साइड पर जो बेल आइकन है, बेल घंटी का निशान है या घंटी का लोगो है, उस पर क्लिक कर दें ताकि मेरे द्वारा डाले गए वीडियो तुरंत आपको मिल जाएं। तो पहले हम ये देखते हैं कि butt joint को हम बनाते कैसे हैं। तो स्टूडेंट्स ज़रा ये देखिएगा, ये है प्लेट नंबर वन और ये है प्लेट नंबर टू, ठीक है। butt joint में हम प्लेटों को ऐसे मिलाते हैं, दोनों प्लेटों के किनारों को आपस में मिलाया जाता है। अब देखिए, अब हमें इनको जोड़ना है, तो क्या हम इसको ऐसे रख के जोड़ सकते हैं? नहीं। या तो हम इसको एक दूसरे के ऊपर रखें और फिर रिवेट लगाएं, यहाँ पे, यहाँ पे, जहाँ भी चाहिए। और यदि हमें रिवेट को, सॉरी प्लेट्स को ऐसे जोड़ना है तो हमें एक प्लेट ऊपर और रखनी पड़ेगी इस तरीके से, ठीक है। तो इसे ही बोलते हैं कवर प्लेट या स्ट्रैप, और इसकी हिंदी होगी आवरण प्लेट। तो जिन प्लेटों के ऊपर हमने ये प्लेट रखी है उसे बोलते हैं मेन प्लेट्स, मतलब जिनको हमें जोड़ना है उसे क्या बोलते हैं, मेन प्लेट्स। और इन प्लेटों के ऊपर जो प्लेट रखी जाती है उसे बोलते हैं कवर प्लेट, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिएगा आगे, जब मैंने इस प्लेट को इन प्लेटों के ऊपर रख दिया तो ये लाइन आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो क्या अब ये लाइन इस प्लेट को रखने पर दिखाई देगी? नहीं। तो टॉप व्यू में आपको ये लाइन दिखाई नहीं देगी। तो ये तो बनेगा आगे, लेकिन मैंने आपको अभी से समझा दिया है कि ये लाइन टॉप से दिखाई नहीं देगी। क्यों? क्योंकि ये लाइन, इस लाइन को इस प्लेट ने कवर कर दिया है, ठीक है।
दूसरी बात, जब सिंगल प्लेट कवर की बात होगी तो सिंगल कवर प्लेट को हमेशा ऊपर की तरफ लगाया जाएगा, नीचे नहीं, ऊपर की तरफ। तो जैसे कि इस केस में यह है single cover plate, single riveted butt joint. दूसरी बात, इसको जोड़ने के लिए एक रिवेट लगेगी यहां पे और एक रिवेट लगेगी यहां पे, ठीक। इस अब चूंकि कहने को तो दो रिवेट लगी हुई है, लेकिन हम इसको सिंगल रिवेट क्यों बोल रहे हैं? इसको हम सिंगल रिवेट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये देखिए, एक प्लेट तो यहां से लेकर यहां तक खत्म हो रही है और दूसरी प्लेट यहां से यहां तक शुरू हो रही है। तो यदि मैं एक रिवेट यहां पे लगाऊंगा तो एक प्लेट में तो एक ही रिवेट लगी हुई है और दूसरी प्लेट में दूसरी, तो एक साइड में जितनी रिवेट होंगी वही उस जॉइंट का नाम होगा। तो देखिए यहां पर एक रिवेट लगी हुई है, तो इसका नाम होगा सिंगल रिवेट। अब सपोज करिए यहां पर दो रिवेट लगी हुई थी ऐसे, तो ये दो रिवेट एक ही प्लेट में लगी हुई है, तो इसलिए इसका नाम होगा डबल रिवेट, ठीक है। तो मैं आपको एक ड्राइंग दिखाता हूं, ये देखिए, ये है single cover plate, single rivet butt joint. तो ये है हमारी मेन प्लेट, ये ये और ये है हमारी मेन प्लेट्स, और बीच में ये है हमारा ब्रेक पॉइंट, मतलब जहां पर ये प्लेट यहाँ पे खत्म हो रही है पहली प्लेट, और दूसरी प्लेट यहाँ से शुरू हो रही है, ठीक है। तो ये देखिए क्या लिखा हुआ है, सिंगल रिवेटेड। तो अगर मैं इसको इसका एंड पॉइंट मानूं तो एक रिवेट तो इस प्लेट के इधर लगी हुई है और एक रिवेट इस प्लेट के इधर लगी हुई है, तो एक साइड में एक रिवेट है, तो इसलिए हमने इसको बोला है सिंगल रिवेटेड, ठीक है, कवर प्लेट। ये है मेन प्लेट और ये लगी हुई है उसके ऊपर कवर प्लेट। तो कितनी कवर प्लेट है, केवल एक, ये वाली। तो हमने इसको कहाँ बनाया, मेन प्लेट के ऊपर, तो इसलिए इसका नाम हुआ single riveted single cover plate butt joint. अब इसको हम देखते हैं फ्रंट से, तो फ्रंट से हमें ये दो रिवेट दिखाई देंगी, ये और ये इसके पीछे आ रही हैं, दिखाई नहीं देंगी। ऐसे ही ये और ये इसके पीछे होंगी, दिखाई नहीं देंगी। यदि आप इसको टॉप से देखेंगे तो ये तीनों रिवेट आपको दिखाई देंगी, ठीक है। तो यहां से देखेंगे तो ये प्लेट, उसके ऊपर ये प्लेट, बीच में ये दो रिवेट दिखाई देंगी फ्रंट व्यू में। टॉप से आप देखेंगे ये प्लेट, ये कवर प्लेट, और इधर भी जो प्लेट होगी वो भी दिखाई देगी, ठीक है। तो अब देखते हैं कि ये इसको हम कैसे बनाएंगे, क्या क्या इसकी दूरियां होंगी, क्या क्या इसके फॉर्मूले होंगे निकालने के। ये देखिए, ये है ये रहा। देखिए, प्लेट नंबर वन यहाँ से लेके यहाँ तक और प्लेट नंबर टू यहाँ से लेके यहाँ तक, और ऊपर लगी हुई है कवर प्लेट, ठीक है। तो देखिए जितनी दूरी इस रिवेट की इस मतलब इधर से होगी उतनी दूरी इधर से इधर की तरफ भी होगी, ठीक है। तो पहले आप ये आपने डायग्राम देख लिया, अब देखते हैं कि दूरियाँ यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब क्या मतलब हुआ, रिवेट से या रिवेट के पास में जो कोना पड़ रहा है, ये और इनमें से ये दो कोने हैं, तो ये कोना इसके पास पड़ रहा है इस रिवेट के, तो यहाँ से और रिवेट का जो मध्य बिंदु होगा उनके बीच की दूरी क्या होगी, एम, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, थ्री डी आ रहा है, तो हर साइड में जो रिवेट लगी हुई है उनके बीच की दूरी कितनी होगी, थ्री डी, ठीक है। और इस वाली रिवेट और इसके पास का जो कोना है उसके बीच की दूरी क्या होगी, एम, इसकी भी दूरी एम होगी। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए m plus three D plus M, तो क्या हुआ, m plus m two m, two m plus three D, इसको हम लिखते हैं एम, यहाँ से यहाँ तक की दूरी m plus three D और फिर से एम, तो हमें यहाँ से यहाँ तक की दूरी मिल गई। अब हम रखते हैं एम की वैल्यू कितनी होती है, one point five into D plus three D plus M की value one point five into D बराबर, तो अब जोड़ते हैं इनको, क्योंकि सारी वैल्यू डी डी के रूप में है तो जोड़ सकते हैं, डेढ़ और डेढ़ तीन, तीन और तीन छः, तो ये दूरी आ गई सिक्स डी। और डी की वैल्यू जो भी होगी उसमें छः की मल्टीप्लाई हो जाएगी और उतनी लंबी आप ये लाइन खींच देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से यहाँ कोना मिलेगा, फिर आप यहाँ से 80 डिग्री का कोण बनाएँगे जैसे आप पहले बनाते आ रहे हैं, यहाँ से भी 80 का कोण बनेगा और इन दोनों को मिला दिया जाएगा। दूसरी बात ध्यान देने वाली यह है, लैप जॉइंट में मेन प्लेट का एक किनारा तिरछा हुआ करता था, लेकिन butt joint में एक दो तीन, ये तीनों कोने क्या बनेंगे, सीधे बनेंगे। अब जो लाइन तिरछी होगी वो होगी कवर प्लेट की दोनों तरफ से, और कोण वही होगा 80 डिग्री का। आप चाहें तो 75 भी ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर 80 डिग्री का कोण लिया है। मेन प्लेट की थिकनेस टी वैसे ही निकलेगी जैसे आपने लैप जॉइंट में निकाली थी।
डी बराबर सिक्स रूट टी के फॉर्मूले से। अब इसमें जो नई चीज जुड़ी है वो है टीसी। टीसी क्या है? कवर प्लेट की थिकनेस। तो अगर कवर प्लेट डबल है तो फॉर्मूला अलग होगा और कवर प्लेट अकेली है, एक है, तो इसका फॉर्मूला अलग होगा। अब चूंकि ये हम सिंगल कवर प्लेट की बात कर रहे हैं तो फॉर्मूला होगा टीसी बराबर one point one two five into T. T की वैल्यू आपको यहाँ से मिल जाएगी और इस वैल्यू को उठा के आप यहाँ पे रख देंगे तो हमें टीसी की वैल्यू मिल जाएगी। बाकी हेड जैसा आप बनाते आ रहे हैं वैसे ही बनेगा, इनके बीच की दूरी डी ही होगी, ठीक है, इनके बीच की दूरी भी डी होगी, बाकी सब कुछ सेम है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको नाप के फ्रंट और टॉप बनाना। तो हमने इस क्वेश्चन में डी की वैल्यू ली है कितनी, डी की वैल्यू ली है, हम लेते हैं कितनी लें, हाँ, डी की वैल्यू चलो हम बी सी लेके चलते हैं, ठीक है। तो पहले हम क्या निकालते हैं, टी निकालते हैं। तो लिखा फॉर्मूला डी बराबर सिक्स रूट टी, डी की वैल्यू कितनी है बीस बराबर सिक्स रूट टी। तो जरूरी नहीं है कि डी की वैल्यू आपको वो दे जो छः से कट जाए, तो छः के पहाड़े में तो बीस आता नहीं है, तो यहाँ पर आपको वर्गमूल निकालना पड़ेगा। कैसे निकलेगा, अब हमें पहले तो हमें रूट टी को हटाना है, रूट टी को टी के रूप में लेके आना है। तो क्या किया हमने, दोनों तरफ का स्क्वायर किया, वर्ग किया। तो बीस का वर्ग चार सौ होता है, छः का वर्ग छत्तीस होता है और रूट टी का वर्ग टी होगा। चार से कट सकता है ये, चार सौ, चार सौ में सौ, चार का भाग दिया सौ, चार सौ आया और छत्तीस में चार का भाग दिया तो नौ आया। अब टी बराबर क्या हुआ, सौ बटे नौ। तो अब नौ में सौ में नौ का भाग दिया, कितना आंसर आया, नौ एकम नौ, दस में से नौ का एक, फिर जीरो उतारा, नौ एकम नौ, वन, ये छोटा है ये बड़ा है तो पॉइंट लगाया, पॉइंट लगा के हमने यहाँ जीरो बढ़ाई, नौ एकम नौ। तो ऐसे तरीके से ये eleven point one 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 आता रहेगा, eleven point one one millimetre. दस का भाग दिया तो वन पॉइंट वन वन आया सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमने इसको लिया वन पॉइंट टू, तो टी की वैल्यू क्या आ गई, लगभग वन पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है। इसको मैं यहाँ से इरेज कर देता हूँ।
तो टी की वैल्यू कितनी आई? अप्रोक्सीमेट 12 मिलीमीटर। ठीक है, तो हमें कितनी लंबी लाइन खींचनी होगी फ्रंट व्यू के लिए? सिक्स डी के बराबर। ठीक है, तो डी कितना है? बीस, बीस छिक्का एक सौ बीस, तो हम बारह सेंटीमीटर की लाइन खींचेंगे। बारह सेंटीमीटर की लाइन खींची और हैंड टू हैंड हमने क्या किया, मिडिल पॉइंट मध्य बिंदु पे निशान लगाया। तो छह पे आएगा मध्य बिंदु, ये ये आया इसका मिडिल पॉइंट। अब जो मेन प्लेट है उसकी थिकनेस कितनी है? बारह मिलीमीटर, तो वन पॉइंट टू सेंटीमीटर पे निशान लगाया और दोनों को मिला दिया। ठीक है, अब तो ये बिंदु कौन सा है? ये जो बिंदु हमें मिला है वो बिंदु हम ये है, और ये वाला बिंदु कौन सा है? वो है ये वाला। तो हम यहां से क्या करेंगे, 80 डिग्री की लाइन खींचेंगे, इधर से भी और इधर से भी। अब हम तिरछी लाइन नहीं खींचते हैं, पहले हम निकालते हैं टीसी की वैल्यू, कवर प्लेट की थिकनेस। तो क्या होता था फॉर्मूला, टीसी बराबर होता था one point one two five into T बराबर one point one two five, और टी की वैल्यू कितनी थी? बारह मिलीमीटर। तो गुणा करके कितना आंसर आया? गुणा करके आया तेरह दशमलव पाँच मिलीमीटर या one point three five millimetre. तो हम इसको ले सकते हैं वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, तेरह पॉइंट पाँच मिलीमीटर या one point three five centimetre. तो पाँच को हमने एक माना और तीन में जोड़ दिया, तो हमने क्या लिया, वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ से वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर की लाइन खींची, यहाँ से भी वन पॉइंट फोर की लाइन खींची और दोनों को मिला दिया। ये काम अभी फिलहाल होगा थ्री एच पेंसिल से। अब हम यहाँ से लाइन खींचेंगे अस्सी डिग्री पे, सॉरी हाँ सॉरी सेवन एट्टी डिग्री पे। ठीक है, तो हमने यहाँ पे चांदा रखा, 80 डिग्री, 80 डिग्री की लाइन खींची, यहाँ भी चांदा रखा, 80 डिग्री की लाइन खींची और हमने इसको इससे मिला दिया। ठीक है, मिलाने के बाद हमने देखा कि ये लाइन इस लाइन को यहाँ पे टच कर रही है, तो ऊपर की लाइन को मिटो देंगे और लाइन को केवल यहाँ से यहाँ तक रखेंगे और जो एक्स्ट्रा पोर्शन ये वाला आ रहा है इसको हम इरेज कर देंगे। तो ये हो गई मेन प्लेट और ये हो गई कवर प्लेट। ये जो बीच में निशान बना हुआ था वो हमने इसको लाइन में चेंज कर दिया। तो ये क्या शो कर रही है लाइन, ये प्लेट यहाँ से लेके यहाँ तक है और दूसरी प्लेट यहाँ से लेके यहाँ तक है। अब आप चाहें इसको, अब आप इसको कितना भी आगे बढ़ा सकते हैं जितना आप चाहते हैं। तो हम इसको ज़्यादा नहीं बल्कि दो सेंटीमीटर आगे बढ़ाते हैं, दोनों तरफ से दो दो सेंटीमीटर, इधर से भी दो सेंटीमीटर, ठीक है, दो सेंटीमीटर और ये दो सेंटीमीटर। अब इस बिंदु को इस बिंदु से हमने मिला दिया, इधर भी यही काम किया हमने, इसको इससे मिला दिया और इन लाइनों को हमने मिटो दिया। अब ये काम, अब आप इसको डार्क कर देंगे। तो ये बन रहा है फ्रंट व्यू, ये दो प्लेट और ऊपर हो गई कवर प्लेट। तो अब देखिए जो यहाँ पे रिवेट लगी होगी उसकी दूरी यहाँ से कितनी दूरी, कितनी होगी, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू डी। तो 1.5 पॉइंट फाइव इंटू डी कितना आया, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू डी की वैल्यू कितनी है 20, 15 दूनी 30, 30 मिलीमीटर या 3 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमने 3 सेंटीमीटर पे निशान लगाया। जब यहाँ से यहाँ तक ये 3 सेंटीमीटर है तो यहाँ से यहाँ तक ये भी 3 सेंटीमीटर होगा और बीच की दूरी थ्री डी है वो अपने आप निकल के आएगी। तो यहाँ से हम खींचते हैं सेंटर लाइन दोनों बिंदुओं से, ठीक है। ऊपर के जो कैलकुलेशन हम उसको रेस कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर ड्राइंग बनने वाली है।
फॉर्मूला आपने नोट कर ही लिया होगा, ठीक है। अब इसकी ज़रूरत तो है नहीं कुछ, सब कुछ हो चुका है, तो आप इसको नोट कर लेंगे अगर नहीं किया है तो। अब कितना हिस्सा बन चुका है ये देखिए, ये लाइन ये आ चुकी है। अब हमें देखिए ये पूरा डी होता है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, डी की आधी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, डी की आधी, डी है 20, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी 10, यहाँ से यहाँ तक की दूरी 10, तो यहाँ से हम एक सेंटीमीटर पर निशान लगा लेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम एक सेंटीमीटर पे निशान लगा लेंगे। एक सेंटीमीटर ये हुआ, एक सेंटीमीटर ये हुआ, सेम काम यहाँ भी होगा, एक सेंटीमीटर इधर और एक सेंटीमीटर इधर, और इस लाइनों को इस तरीके से हम मिला देंगे। ये काम आपको करना है ड्राफ्टर से, ये देखिए, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर बनेगा हेड। हेड कैसे बनता है, अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता है, पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो मेरा प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हैं जिसका टाइटल है डिफरेंट टाइप्स के रिवेट्स। तो मैं आप यहाँ पर रिवेट बना रहा हूँ। ये बन गए रिवेट, रिवेट के हेड्स, एक दो तीन चार, ठीक है। अब बारी आती है शेडिंग करने की। तो शेडिंग कहाँ से कहाँ तक होगी, रिवेट का हिस्सा छोड़ा जाएगा, बाकी जो भी बाहर के एरिए हैं वो शेडिंग, जैसे कि यहाँ से लेके यहाँ तक होगी, ये रिवेट आ चुकी है, ये हम छोड़ देंगे, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक। नीचे देखते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक। ये हो गई इसकी शेडिंग। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी एम होगी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी थ्री डी होगी और यहाँ से यहाँ तक की दूरी फिर से एम होगी, ठीक है। तो इस तरीके से single rivet single cover plate का फ्रंट भी बनके तैयार हो चुका है। अब हम बनाएँगे इसका टॉप व्यू, ठीक है। तो टॉप व्यू में मैंने पहले बता चुका हूँ वीडियो की शुरुआत में, ये लाइन आपको टॉप से दिखाई नहीं देगी, ठीक है। ये दिखाई देगा टॉप से, ये भी दिखाई देगा टॉप से, ये दिखाई देगा और ये भी दिखाई देगा। तो हम हर लाइन से खींचेंगे अब एक सीधी लाइन, वो आप दूरी कुछ भी ले सकते हैं।
ये होगी डॉटेड, ये दिखाई देगी, दिखाई देगी, ये भी दिखाई देगी। ये ये लाइन इसके नीचे, ये लाइन इसके लिए, ये लाइन इस बिंदु के लिए, ये लाइन इसके लिए, ये लाइन इस बिंदु के लिए, ये लाइन इस बिंदु के लिए और ये लाइन इस बिंदु के लिए। लंबाई इनकी कुछ भी हो सकती है अनंत, और ये गैप भी आप कुछ भी रख सकते हैं। अब देखिए मेरी पहली पहली प्लेट कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक। दूसरी प्लेट यहाँ से लेके यहाँ तक है, इसको मैं रखूंगा थोड़ा सा नीचे, ठीक है। अब जो कवर प्लेट है वो कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक। ये लाइन कौन सी है, ये वाली, और ये लाइन कौन सी है, ये वाली। ये हो गया। तो कवर प्लेट की लाइन को अंदर की तरफ ही रखा जाएगा, ठीक है। अब यहां से यहां तक की दूरी प्रकाल में लेंगे, ले ली, और एक निश्चित दूरी लेके, या कितनी भी नीचे, ज़्यादा नीचे भी नहीं कर देना है, ज़्यादा ऊपर नहीं, प्रॉपर सूटेबल डिस्टेंस लेके और कहीं प्रकार लग के, हाँ ये हम गलत गलत करने जा रहे थे। अब हमें इस रिवेट की लाइन को भी नीचे लेके आना पड़ेगा, उसी पर गोले बनेंगे। यही ध्यान देने वाली बात है, कभी आप भी गोले यहाँ बना दें, पहले जो रिवेट आपने बनाई है उसकी सेंटर लाइन को नीचे की तरफ लाना पड़ेगा, सेंटर लाइन के रूप में। इस तरीके से। अब यहाँ पर बनेंगे गोले। तो हमने कुछ भी दूरी ली, ये अब जो अगला गोला बनने वाला है, जरा ध्यान रखिए, ध्यान ध्यान कीजिए, जो हमने पिछले वीडियो बनाए थे लैप जॉइंट के ऊपर, उनकी बीच की दूरी कितनी होती थी? थ्री डी। तो यहाँ भी दूरी कितनी होगी? थ्री डी होगी। तो लैप जॉइंट हो या butt joint हो, टॉप व्यू में दो गोलों के बीच की दूरी हमेशा थ्री डी ही रहेगी। और थ्री डी की वैल्यू कितनी आई? डी कितना है? बीस, बीस तिया साठ। तो यहाँ से छह सेंटीमीटर की दूरी पे हमने निशान लगाया। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई? थ्री डी के बराबर। त्रिज्या हमने ऑटोमेटिक ले रखी है, उसी त्रिज्या से अब यहाँ पे हम गोला खींचेंगे। ये तीसरा गोला यहाँ से थ्री डी की दूरी पर होगा, तो वही छः सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ पर यहाँ से नापा और छः सेंटीमीटर यहाँ पे निशान लगा दिया। ठीक है, ठीक है। अब ये तो हो गई ये रिवेट। अब हमें ऐसे ही काम यहाँ भी करना है। तो इस single rivet में दोनों रिवेट के गोले आमने सामने होंगे। तो ड्राफ्टर से आप क्या करेंगे, ये काम ड्राफ्टर से करेंगे तो जल्दी होगा। इस बिंदु से एक लाइन खींच देंगे ऐसे, यह आ गया सेंटर पॉइंट। ऐसे ही इस बिंदु से यह आ गया सेंटर पॉइंट, और ऐसे ही इस वाले बिंदु से, और यहाँ भी हम तीनों गोले खींच देंगे। इस तरीके से ये बन के तैयार हो चुका है टॉप व्यू। अभी थोड़ी सी इसमें और कुछ ड्राइंग करनी है। आपको ध्यान है कि अंदर नीचे एक डॉटेड गोले बनते थे, वो यहाँ भी बनेंगे। तो हमने क्या किया, क्यों क्यों बनेंगे? क्योंकि जब आप इसको टॉप से देखोगे तो ये चीज़ तो इसके अंदर आ रही है, तो ये चीज़ तो हमारी ये बन चुकी, लेकिन ये भी है लेकिन दिखाई नहीं देगी। ठीक है, या दूसरा ये समझिए, जब हम पंच मारते हैं बेल्ट में, प्लेटों में, तो वो जो छेद होते हैं गोल होते हैं, तो ये चीज़ भी क्या होगी, गोल होगी। ठीक है, तो ये गोला टॉप से दिखाई नहीं देगा। तो हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ली और यहाँ पर हमने ये निशान लगा दिया। तो ऐसे ही गोले इन सब में बनेंगे। तो इस तरीके से ये हमारे गोले बन गए। अब लास्ट काम जो बचा है वो है इन प्लेटों को बंद करना। ठीक है? तो देखिए, जितनी अब हमने क्या कहा कि ये प्लेट अंदर रहनी है तो ये लाइन भी, ये देखो ये लाइन इस गोले के पास है तो अब जो लाइन बनने वाली है वो भी इस लाइन के पास रहेगी। ये हो गई कवर प्लेट की लाइन। ये प्लेट, ये देखिए, ये प्लेट ऊपर थी और ये प्लेट इसके अंदर थी, तो ये प्लेट अब यहाँ पे बाहर की तरफ नहीं निकलेगी, ये ऊपर रहेगी। और जो प्लेट नीचे की तरफ थी वो बाहर निकलेगी। और इस तरीके से हमारा ये single rivet single cover plate lap joint sorry butt joint बनके तैयार हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और यदि आपको ये पसंद आया तो उसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी भेजें जो डिप्लोमा या डिग्री कर रहे हैं, ताकि उनको भी थोड़ा फ़ायदा हो। तो अगले लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होगी। तो अगले लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, सिंगल रिवेट होगा लेकिन कवर प्लेट डबल होंगी। ठीक है, तो आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय।